Hello friends, most welcome on my YouTube channel. In this video we are discuss about only physics. लगभग तीन पार्ट, दो पार्ट के आसपास हो चुके हैं फिजिक्स के, ये तीसरा पार्ट है और इसमें लगभग 22 से 23 क्वेश्चन है, क्योंकि जो पिछला वीडियो बना था उसमें 35 क्वेश्चन थे, लेकिन 8 से 9 क्वेश्चन सिर्फ वीडियो में आपके माध्यम से जा पाए। बाकी हमने टेलीग्राम पे पीडीएफ अवेलेबल कर दिया, क्योंकि बाकी इसमें जो क्वेश्चन उसको हम देख लेते हैं। जो student Atal Bihari Vajpayee medical university जो एग्जाम कंडक्ट करवा रही है BScnursing का, पैरामेडिकल्स का, और जो उत्तर प्रदेश यूनिवर्सिटी ऑफ CPPNET के नाम से एग्जाम कंडक्ट करवाती है, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण ये वीडियो है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इस वीडियो में हम आपके सामने डिस्कस करने वाले हैं। जो क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के हैं CPPNET के हम बता दें, क्योंकि अटल बिहारी वाजपेयी के तो कम क्वेश्चंस जो हमारे कंटेक्ट में थे आए थे, लेकिन CPPNET के तो सारे क्वेश्चन कंटेक्ट में आ जाते हैं। ये क्वेश्चन है which of the following is correct, इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। One Rutherford equal to ten power three decay per second, one Rutherford equal to ten power four, one Rutherford equal to ten power five, one Rutherford equal to ten power six decay per second. इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वन रदरफोर्ड में होता है ten power six decay per second. ये डायरेक्ट आंसर बेस्ड क्वेश्चन हम करवा रहे हैं जो अटल बिहारी में पूछ रहा है और जो CPPNET में पूछ रहा है इस टाइम। हालांकि पैटर्न जो अटल बिहारी का है सेम यही पैटर्न हम देख रहे हैं, डिक्टो पैटर्न अटल बिहारी का है। अगर जो स्टूडेंट एग्जाम दिए होंगे 2021-2022 में वो जान रहे होंगे सेम पैटर्न है। 2021 का भी ऐसे पैटर्न था हमने देखा, 2022 का भी पैटर्न ऐसे ही था, आंसर बेस्ड क्वेश्चन थे। तो आराम से आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट आप देखते रहेंगे। फिजिक्स से गारंटी लेते हैं ये क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे। बाकी बायो का हम पीडीएफ अवेलेबल करते रहेंगे, बायो का कम क्वेश्चंस जो कि आपके सामने लेकर आएंगे। बाकी केमिस्ट्री के अगर हो सकेगा तो लेकर आएंगे, लेकिन केमिस्ट्री की संभावना बहुत कम है। फिजिक्स थोड़ा सा लगभग ठीक ठाक हमारी है, और फिजिक्स ठीक होने का रीज़न है कि फिजिक्स को काफ़ी ज़्यादा हमने टाइम भी दिया था अपने तैयारी के समय में, तो फिजिक्स के ज़्यादा हम फोकस करेंगे, फिर बायो पे भी फोकस करेंगे, केमिस्ट्री पे थोड़ा कम फोकस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following represents the angular momentum of electron as per Bohr model H equal to Planck constant. आपको पता होगा, तो H by phi, N H by two phi, two pi N H, pi N H. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा आपके सामने answer number B, N H by two phi, N H by two phi ये करेक्ट ऑप्शन है। आपको हम बता दें ये जो बोहर मॉडल है इससे क्वेश्चंस आना हर साल कंपलसरी है, इससे क्वेश्चंस हर साल हर एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। और ये जो हमने पीडीएफ उठाया हुआ है, हम इसलिए इस क्वेश्चंस को उठाए हुए हैं क्योंकि कुछ हम देख रहे हैं जो आंसर हैं उसी पे क्वेश्चंस बने हुए हैं। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन है which of नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the output of and gate when both the input are zero. अगर बोथ इनपुट जीरो है तो रिजल्ट का आएगा, अगर दोनों जीरो है तो रिजल्ट जीरो आएगा। ऑप्शन ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, the atmospheric air is held to the earth by, जो एटमॉस्फेरिक एयर होती है वो हेल्ड अर्थ पे जो मतलब रुकी हुई होती है, जो एटमॉस्फेरिक एयर है वो किसके कारण, ग्रेविटी के कारण, विंड्स के कारण, क्लाउड्स के कारण, रोटेशन ऑफ the earth. क्या अर्थ रोटेट कर रही है उसके कारण जो है अर्थ पे हवा जो है ये एटमॉस्फेयर जो है अर्थ पे एटमॉस्फेयर ये हेल्ड कर रहा है। तो करेक्ट आंसर इसका आपको पता होगा ग्रेविटी है, ग्रेविटी के कारण ये सब हो रहा है। ग्रेविटी अगर नहीं होगी तो आप जानते हैं कितनी समस्याएं होंगी। Which of these principles is applicable in the case of motion of a rocket. इसमें कौन सा कंजर्वेशन ऑफ लॉ फॉलो हो रहा है, जो इसमें कंजर्वेशन ऑफ लॉ फॉलो हो रहा है, conservation of mass, conservation of charge, conservation of momentum, conservation of energy. इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। आपको भी पता है मोमेंटम कंजर्व होता है। Which of the following is not a vector quantity. आपको भी पता है वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी क्या होती है। Velocity, velocity, speed, torque, displacement. Displacement अपने आप में एक वेक्टर क्वांटिटी है। टॉर्क फोर्स है, ये भी वेक्टर क्वांटिटी है। Force equal to mass into acceleration. Velocity ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। इसके बाद आती है स्पीड, जो कि एक वेक्टर क्वांटिटी नहीं, speed scalar quantity. Scalar quantity vector quantity से हर साल क्वेश्चन आना कंपलसरी है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, because of which of the following a man stand close to the platform at a railway station. मतलब रेलवे स्टेशन पे आदमी क्लोज कंटेक्ट में है। एक्सपीरियंस से pulling force toward the fasting movie train, train move कर रही है और आदमी जो है वो प्लेटफॉर्म पे साइड में है। तो ये पूछ रहा है इसके रिगार्डिंग कौन सा ऑप्शन सही होगा। Gravitational force between the train and man, man और ट्रेन के बीच में क्या ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। इल्यूजन ऑफ मैन, क्या मैन का इल्यूजन है, भ्रम है? बिल्कुल नहीं। The centripetal force, centripetal force तो होगा ही नहीं। Pressure difference due to a fast moving in a between, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन डी होगा। आपको भी पता है जो वहाँ पे प्रेशर क्रिएट हो रहा है, जब तेजी से ट्रेन जा रही है तो वहाँ एक प्रेशर क्रिएट हो रहा है, pressure, high pressure, low pressure के डिफरेंस के बीच से ये हो रहा है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, what is the unit of relative density. Relative density की यूनिट क्या है? KG per metre, KG per metre square, KG per metre cube. It has no unit. Relative density की कोई यूनिट नहीं होती। Option number D is correct. इसमें से रिलेटिव डेंसिटी की कोई यूनिट नहीं होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, which of these states of matter has maximum density. मतलब इसमें से मैक्सिमम डेंसिटी कौन सी होती है? Solid, liquid, gas, none of these. None of these होगा नहीं, गैस होगा नहीं, लिक्विड होगा नहीं। बेस्ट ऑप्शन यहाँ सॉलिड है, क्योंकि सॉलिड है ही यहाँ पे जो मैक्सिमम डेंसिटी कंटेन करता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, which of the following represents the condition of for floating. Floating के लिए F buoyancy equal to M G, F buoyancy plus M G equal to zero, F buoyancy by M G equal to one, F buoyancy equal to M G. तो बेस्ट ऑप्शन इसका होगा F फोर्स बॉयंसी का जो लगेगा वो एम जी के इक्वल होगा। बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा ये। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, which of the following instruments is used to measure the relative density of a liquid. Relative density of liquid इसमें क्या मेजर करेगा? Hydrometer, hygrometer, lactometer, gravitometer. Lactometer दे तो मिल्क के लिए हो गया, इसका आंसर होगा बेस्ट ऑप्शन है hydrometer. Direct answer based question, इसलिए आपको ज़्यादा इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 19 है, which of these instrument is used for testing the purity of milk. ऊपर से यहाँ पे आपको आंसर मिल गया लैक्टोमीटर। देखिए इसका आंसर लैक्टोमीटर होगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं, बहुत से क्वेश्चन होते हैं जो ऑप्शन पे ही क्वेश्चंस क्रिएट हो जाते हैं, तो ऑप्शन भी आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। जैसे एमीटर क्या है, हाइड्रोमीटर क्या है, गैल्वेनोमीटर क्या है, इसके बारे में भी थोड़ा सा आपको जानना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, what do we call the process taking place at a constant pressure? Isobaric, isochoric, adiabatic, isothermal. इसके बारे में आपको जानना पड़ेगा, इसके फार्मूला के भी बारे में जानना पड़ेगा, और आइसोबारिक, एडियाबेटिक, आइसोकोरिक, आइसोथर्मल इसके डिफरेंस के भी बारे में आपको जानना पड़ेगा। इस पे क्वेश्चन पूछता है, क्वेश्चन उठाने का हमारा मतलब यही है, इसके बारे में बता देना, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना मैक्सिमम है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा आंसर करेक्ट हो जाएगा, बी हो जाएगा, वो हो जाएगा आइसोबारिक। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, what is the SI unit of power of lens. Lens के पावर की एसआई यूनिट क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन रिपीट किया हुआ है अटल बिहारी का और CPPNET का। डायोप्टर हो जाएगा बेस्ट ऑप्शन। मीटर क्या है, वाट, टाइम, डायोप्टर, इसके बारे में भी आप पढ़ लेंगे। सेकंड किसका है, वाट किसका है, मीटर किसका है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, which of the following eye defect is also known as far sightedness. Far sightedness के बारे में इसमें पूछ रहा है। मायोपिया, मायोपिया क्या होता है? मायोपिया में जो होता है वो 25 सेंटीमीटर के बाद नहीं दिखता है। हाइपर मायोपिया, हाइपर मायोपिया में क्या होता है? लेस देन 25 सेंटीमीटर नहीं दिखता है। कंट्रैक्ट क्या होता है? कंट्रैक्ट एक डिसीज है, नन ऑफ these जो आई की डिसीज है। और इसका जो आंसर हो जाएगा वो फार साइटनेस पूछ रहा है, मतलब हाइपर मायोपिया हो जाएगा, हाइपर मायोपिया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, what is the SI unit of magnetic flux. Magnetic flux किसकी एसआई यूनिट है? टेस्ला की यूनिट है, मैक्सवेल की यूनिट है, वेबर की यूनिट है, न्यूटन की यूनिट है। जो मैग्नेटिक फ्लक्स यूनिट है वो यूनिट है वेबर की। तो न्यूटन किसकी यूनिट है, मैक्सवेल किसकी यूनिट है, टेस्ला किसकी यूनिट है, इसके बारे में आप लोग जान लेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, in which of these transistor the two segments of N type semiconductor, दो एन टाइप के सेमीकंडक्टर है जो कि सेपरेट हो रहे हैं सेगमेंट के द्वारा पी टाइप सेमीकंडक्टर से, तो इसका आंसर क्या सही होगा? P N transistor, N P N transistor, both A and B, none of the. जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा N P N transistor, option B is correct. Question next है, which of the following is a commonly used modulator in a nuclear reactor. Nuclear reactor में मॉड्यूलेटर की तरह की क्या यूज होता है? Heavy water, graphite water, all of these, all of these.
क्वेश्चन नेक्स्ट है, what is the time period of second pendulum. देखिए यहाँ पे पूछ रहा सेकंड पेंडुलम का टाइम पीरियड क्या है। सेकंड पेंडुलम का टाइम पीरियड है एक सेकंड, दो सेकंड की जीरो फाइव सेकंड की वन डैश फाइव सेकंड। तो जो सेकंड पेंडुलम का टाइम पीरियड है वो दो सेकंड है। दो सेकंड कैसे है, एक सेकंड इधर जाने में लगा, एक सेकंड इधर। सेकंड पेंडुलम का जो टाइम पीरियड है वो है two second. Question number next है, which of the following is not a vector quantity. इसमें में से क्या वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। वेक्टर क्वांटिटी, स्केलर क्वांटिटी हमने पहले बता दी, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। हर साल पूछता है momentum, displacement, torque, speed. Displacement vector quantity है, टॉर्क एक प्रकार से फोर्स है, ये भी वेक्टर क्वांटिटी है। स्पीड, मोमेंटम, मोमेंटम भी वेक्टर क्वांटिटी है, जो स्पीड है यही वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। क्वेश्चन नेक्स्ट है, which of the following is not one of the fundamental quantity in physics. इसमें से कौन फंडामेंटल क्वांटिटी, मतलब फिजिक्स के फंडामेंटल क्वांटिटी को फॉलो नहीं करती है। लेंथ, टाइम, वेट, मास, मतलब वो क्वांटिटी चेंज हो जाती है। Length, time, weight, mass. Weight, अगर आप जो है यहाँ पे वेट कुछ और है, अगर आप उसी वेट को मून पे ले जाते हैं वहाँ वेट कुछ और हो जाता है। मास जो कि चेंज नहीं होता है, टाइम, लेंथ ये भी नहीं होता है विशेष। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा वेट। क्वेश्चन नेक्स्ट है, which law say that when pressure is applied to a fluid, जब कोई प्रेशर फ्लूइड पे अप्लाई हो रहा है, the pressure change is transmitted to very part of a fluid without any loss. तो जो प्रेशर है वो ट्रांसमिट हो रहा है एवरी पार्ट ऑफ फ्लूइड, सभी पार्ट के, मतलब पूरे फ्लूइड में जो है वो प्रेशर ट्रांसफ़र हो रहा है, लेकिन उसमें जो है फ्लूइड में कोई चेंज नहीं हो रहा, कोई लॉस नहीं हो रहा। ये कौन सा लॉ फॉलो करता है? Hooke's law, Bernoulli's law, Bernoulli's theorem, Avogadro law, Pascal law. इस क्वेश्चन को उठाने का हमारा मतलब यही है, जो ये चारों नियम दिए हुए हैं इसके बारे में आप पढ़ लें, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट फार्मूला बेस पे क्वेश्चन पूछ लेता है। CPPNET में भी, क्योंकि CPPNET में इस टाइप के क्वेश्चंस कम आते हैं, न्यूमेरिकल के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। लेकिन अटल बिहारी वाजपेयी में हुक्स लॉ जैसे पूछ लिया, बर्नौलीज लॉ पूछ लिया, एवोगैड्रो लॉ पूछ लिया, पास्कल लॉ, तो ये चारों लॉ इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का उठाने का मतलब यही था। जो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी, पास्कल लॉ। टोटल यहाँ पे क्वेश्चंस की संख्या लगभग बाईस से तेईस क्वेश्चंस रही। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हमको लग रहे हैं ये क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और इस क्वेश्चंस को पूछने की संभावना 99% है, ये ध्यान रखिए। ये क्वेश्चंस, इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आप लगा रहे हैं तो अच्छी बात है, और ज़्यादा क्वेश्चंस आप डिफिकल्ट वे में ना पढ़िए, इसी टाइप के क्वेश्चंस आएंगे और ये जो बता रहे हैं उसको बस एक बार आप लोग पढ़ लीजिए तो इतने में भी सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब अगर हम डेली फिजिक्स के बीस बीस क्वेश्चन करवा रहे हैं तो लगभग एक महीने में लगभग बीस तिहाई साठ, आपको छः सौ क्वेश्चंस मिल जाएंगे। और क्वेश्चंस वहाँ कितने आएंगे, मात्र वहाँ पे आएंगे आपके सामने चालीस क्वेश्चन। तो यहाँ से आपको जो है फिजिक्स अच्छी खासी स्ट्रांग हो जाएगी अगर फिजिक्स आप यहाँ से एक बार देख ले रहे हैं। बाकी हम चाहते हैं कि जैसे इस लॉ को भी एक्सप्लेन कर दें, Hooke's law, Bernoulli's law, Avogadro law, Pascal law, लेकिन इस लॉ को पूरे एक्सप्लेन करने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाएगा और वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंदी बन जाएगी, क्योंकि हमने कल जो वीडियो बनाया था वो वीडियो थी अड़तीस से चालीस मिनट की थी और वीडियो पोस्ट भी नहीं पाई, ना पूरी वीडियो एडिट भी हो पाई, तो इसमें समय भी काफ़ी हमारा बर्बाद हो गया और काफ़ी ज़्यादा एनर्जी उसमें भी लग गई। तो हम ये चाहते हैं कि आपके सामने मैक्सिमम बीस क्वेश्चन लेकर आएँ, क्योंकि अगर हम बीस क्वेश्चन डेली करवा दे रहे हैं उतना बहुत है, और बीस क्वेश्चन और लेकर आएँ वो भी क्वेश्चंस अच्छे हों, जो ऑप्शन भी अच्छे हों, मतलब उस ऑप्शन से भी क्वेश्चन फ्यूचर में बन सकें आप जो पेपर देंगे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Atal Bihari Vajpayee medical university BSc nursing के लिए और जो स्टूडेंट CPPNET की प्रिपरेशन कर रहे हैं। Instagram Telegram link है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी पीडीएफ हम कल इसको टेलीग्राम पे सेंड कर देंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। जय हिंद।